जो हर दिन कचरा का उठाव कर निरधारी तस्थान पर रखेंगे जहां से उसके प्रवंधन किया जाएगा कारिकरम को संबोधित करते हुए सियो स्रीप पासवान ने कहा कि अगर आप लोगों के सहयोग से स्वक्षता अभियान के छेतरे में मधवपूर प्रखंड मोडल प्रमोख बनने के लिए अगरसर है क्योंकि लोहिया स्वक्षता विहार एक अभियान है कोई भी अभियान जन सहयोग से ही सफल होता है विभाग द्वारा रिक्षा वा पाइलेट प्रजक्ट के तहत डश्ट्विन उपलब्ध कराया गया है जो प्रते दिन सुक्षता कर्मी हाथ रिक्षा लेकर घरघर से कच्रा उठाएंगे मौके परवार सदस्परदीप यादव स्तरवन यादव कमेस्त्वर यादव कूसे मंडल रामनात तुराउत सुनील सहनी समेत अन्निलोग मजूद थे फ्रते हुआ अन्निलोग में वजाना बड़ना बनकार इसलाएंगे नाद धरत कर्मी है आए है ए स्ट्री इसलाएंगे आए देखो भाई आज कल तेज धूप और लू से लोग काफी परशान है इससे बचने के लिए करी धूप में बाहर मत निकलना और यदि निकलना भी परे तो भरपेट भोजन करके धीले ढाले सूती कपरे जूते या चपल पहन कर ही निकलो साथ में भीगा हुआ तौलिया और पानी जरूर रखना है तापमान अधिक हो तो आप लोग मेहनत या मजदूरी ज़्यादा नहीं करिएगा खाना कम खाना है और पानी ज़्यादा पीना है इसके अलावे खाने में अधिक पानी की मात्रा वाले मौसमी फल लीजे मांस अंडा सूखा मेवा गर्म या मादक पेपदा जर्दा तंबाकू का सेवन मत करना तबियत खराब लगे या चक्कर आए तो तुरंत डॉक्टर साहब के पास चले जाईएगा बाकिर अगर तबहू लू लग गया तो फिरका करेंगे सबसे पहले लू लगे व्यक्ति को च्छाओं में लिटा कर थंडे गीले कपड़े से शरीर को पोचना है चाहे थंडे पानी से उसे नहलाना है लू लगने के पहले या लू लगने के बाद O.R.S. या नमक चीनी पानी का घोल, छाच या आम का पन्ना देते रहना चाहिए नजदी की स्वास्त केंद्र में ले जाईए